हेलो माय डियर फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ बहुत ज़बरदस्त होंगे राइट आज आपको एक बहुत ही प्यारी सी, सुंदर सी एक स्टोरी बताना चाहूँगा। कहते हैं हर एक इंसान की लाइफ के अंदर कहीं ना कहीं बहुत सारी प्रॉब्लम्स और परिस्थितियाँ ख़राब होती है राइट परिस्थितियाँ बहुत ही विकराल हैं राइट कई सारे लोग ऐसे बोलते हैं, चुनौतियाँ हैं, संघर्ष भरा जीवन है राइट आज उन सभी लोगों को आज बहुत बड़ा मैसेज आपको मेरी ओर से देना चाहूँगा। वैसे श्रावण सोमवार चल रहा है है ना? तो क्यों ना भगवान ईश्वर उस परम पिता परमेश्वर का ही एग्ज़ाम्पल लिया जाए राइट तो एग्ज़ाम्पल मेरा सिर्फ़ इतना सा है। एग्ज़ाम्पल मेरा उस पर्सनालिटी उस उस ईश्वर के ओर इशारा करते हुए, जो कि शिव शंभु भोलेनाथ है राइट बिल्कुल सही सुना आपने। मैं बात कर रहा हूँ भोलेनाथ की, है ना राइट आप अगर देखेंगे भोलेनाथ की पूरे फैमिली को देखेंगे तो बहुत ही विकट परिस्थितियों, परिस्थितियाँ हैं, फिर भी कहीं ना कहीं टिके राइट कैसे एक एग्जाम्पल आपको देना चाहूँगा कि भोलेनाथ के, श्री शंभुनाथ के जटाओं में अगर आप देखो तो गंगा जी है राइट मतलब जल, है ना? और वहीं पर अगर भोलेनाथ के मस्तिष्क में अगर आप देखें तो तीसरी आँख है, और तीसरी आँख के खुलने पे क्या होता है? आग ही आग, चारों तरफ़ तबाही तबाही, है ना? मतलब आग और पानी दोनों साथ साथ राइट उससे बड़ी बात सुनिए, उससे बड़ी बात सुनिए कि सर पे क्या है और साथ में चाँद, चंद्रमा चंद्रमा मतलब आप शायद जानते होंगे अमृत होता है, राइट? और शिव जी के गले में क्या है? विष मतलब विष और अमृत दोनों साथ साथ, राइट? उससे बड़ी बात सुनिए, राइट? शिव जी के गले में क्या होता है? सर्प की माला, राइट? और गणेश जी उनके छोटे बेटे, उनकी सवारी क्या है? है ना, चूहा। सर्प नीचे उतरा तो चूहे को खा जाएगा, राइट? लेकिन आपको पता होगा, है ना, उनके बड़े बेटे कार्तिकेय, उनकी सवारी क्या है? मोर। सर्प जैसा नीचे उतरेगा तो मोर बोलेगा आजा बेटा, मैं बैठा हूँ, राइट? तो कहीं ना कहीं उनकी भी नहीं बनती है, राइट? फिर भी ठीक है। उससे बड़ी बात, भोलेनाथ की सवारी क्या है? आपको पता ही होगा, राइट? नंदी, राइट? बैल जिसको बोलते हैं, राइट? बट उससे बड़ी बात, उनकी पत्नी की सवारी क्या है आपको पता ही होगा, राइट? पार्वती माता जी की जो सवारी है वो है शेर, राइट? मतलब शेर का दुश्मन कौन है, राइट? बैल, है ना, नंदी, राइट? तो कहने का मतलब दोस्तों ये है कि इतनी विकट परिस्थितियाँ, इतनी गंभीर परिस्थिति होने के बावजूद भी जो टिका रहता है वही शिव शंभु भोलेनाथ होता है। मैं आपको समझाने की कोशिश यही कर रहा हूँ कि जीवन के अंदर अगर हमको लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा कामयाब होना है तो यकीन मानिए, यकीन मानिए आज उन प्रॉब्लम्स, उन परिस्थितियों पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। ध्यान सिर्फ हमें अपने गोल्स, हमारे टारगेट्स, हमारी लाइफ को हम और अच्छे कैसे बना सकते हैं और बेहतर कैसे बना सकते हैं, उस चीज़ पर देने की ज़रूरत है। यकीन मानिए, अगर आपने ये चीज़ कर ली तो दोस्तों आपको पता भी नहीं चलेगा और आप बहुत ज़बरदस्त तरीके से अपने जीवन के अंदर कामयाब होना स्टार्ट कर देंगे। ये भी उतना ही सच है। शायद मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी, राइट। एक ऐसी जो इंसान, मैं सच बता रहा हूँ, जो इंसान इन प्रॉब्लम और परिस्थितियों से लड़ेगा वही इंसान गेम चेंजर बनेगा दोस्तों। ये भी बहुत ही सच बात है। वो कहते हैं ना, धूप चाहे कितनी भी तेज हो, समंदर कभी सूखा नहीं करते। प्रॉब्लम्स और परिस्थितियाँ ऐसे चाहे कितनी भी विकट हो, कितनी भी संघर्ष हो, कामयाब इंसान कभी रुका नहीं करते, कभी झुका नहीं करते। Thank you so much my dear friends. आशा करता हूँ आपको मेरी बातें कुछ समझ में आई होगी, राइट। आप कुछ इससे कुछ लेसन लेंगे अपने जीवन के अंदर कि नहीं यार, हर परिस्थिति हर सिचुएशन के अंदर जो टिकता है वही शिव शंभू भोलेनाथ होता है, राइट। तो कहीं ना कहीं हम भी कुछ अपने जीवन में बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत बेहतर बन सकते हैं, थोड़ा बहुत बेहतर कर सकते हैं, राइट। जितना कि हम सभी अपने लाइफ में अपने आप से एक्सेप्टेशन लिए हुए हैं। यकीन मानिए, जिस दिन से आप ये चीज़ करना स्टार्ट करेंगे, आप फोकस अपने गोल्स अपने टारगेट्स पे करेंगे, उस दिन से आपसे कामयाबी स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगी दोस्तों। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।